Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ऐसा ही मिलता रहे। तो आइए हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो है fill in the blanks in the following table illustrating difference between prokaryotic and eukaryotic cells. यहाँ पे क्या किया दिया गया, हमें यहाँ पे एक टेबल दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे इसमें क्या है, खाली ब्लैंक्स दी गई हैं, ठीक है। हमें ये फिल करनी है और ये जो क्या है हमारे प्रोकैरियोट और eukaryotic सेल का डिफरेंस है, इसकी हमें फिलअप्स फिल करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने दिया हुआ है साइज़ दोनों का बताया है। तो prokaryotic सेल में जो साइज़ होता है वो क्या होता है, स्मॉल होता है, वन टू टेन मिलीमीटर्स होता है, ठीक है। और eukaryotic सेल में क्या होता है, साइज़ जो होता है वो लार्ज होता है, फाइव टू हंड्रेड मिलीमीटर्स होता है, ठीक है। सेकेंड इज न्यूक्लियर रीजन कैसा होता है इनका, न्यूक्लियर रीजन होता है इसका पोरली डिफाइंड होता है क्योंकि इसमें क्या होती है, एब्सेंस होती है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की, और इसको हम बोलते हैं इज़ नोन एज न्यूक्लियोइड, ठीक है। इधर आएगा हमारा न्यूक्लियोइड, ठीक है। Nuclear region is well defined, ठीक है। और इसके आस किससे होता है ये, किससे इर्द गिर्द क्या होता है, इसके न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है। इसमें क्रोमोसोम सिंगल होते हैं और इसमें क्या होता है, मोर देन वन क्रोमोसोम होता है, ठीक है। Fourth is membrane bound cell organelles are absent होते हैं इसमें, और इसमें हमारा आएगा membrane bound cell organelles such as mitochondria, plastids are present, ठीक है। तो इस फिलअप में हमारा ये आएगा, फिर से रिपीट कर देती हूँ, membrane bound cell organelles such as mitochondria, plastid etcetera are present. तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and comment कीजिए और साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।